Hi guys, welcome back to learning CSS series. आज के इस वीडियो में बात होगी हमारी div और span के बारे में। इन दोनों टैग्स को मैंने बहुत बार आपको पिछले वीडियोस को पढ़ाते वक्त यूज करा है। अब हम फॉर्मली बात करेंगे div क्या है, span क्या है। और दोस्तों यकीन मानिए आप कोई वेबसाइट ऐसी नहीं देखेंगे जहां ये दो टैग्स ना लगते हो। Div generally stands for division और इसका काम होता है आपके वेब पेज के अंदर ब्लॉक्स बनाना या मल्टीपल एलिमेंट्स को ग्रुप करना। इसलिए हम div को कई बार कंटेनर टैग या कंटेनर एलिमेंट के नाम से भी जानते हैं। और span होता है आपके वेबसाइट के छोटे से पोर्शन पे स्टाइलिंग लगानी है तो उस पोर्शन को आप span Tag के अंदर डालते हैं। इसके बारे में सारी डिटेल आपको वीडियो में मैं दे रहा हूं, वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि फिर इसके बाद हम जितने भी प्रोजेक्ट्स बनाएंगे हर प्रोजेक्ट में कहीं ना कहीं div और span का यूज होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं discussion about div and span. शुरुआत करते हैं सबसे पहले फ्रेंड्स पहले टैग से, जिसका की नाम है div Tag. अब जहां तक div के फुल फॉर्म की बात है दोस्तों, div के फुल फॉर्म को बोलते हैं अपन डिवीजन। क्या बोलते हैं? Div के फुल फॉर्म को अपन बोलते हैं D I V I S I O N, division. Division का मतलब आप div Tag को अपने वेब पेज में तब यूज करते हैं जब आपको इस वेब पेज को अलग-अलग सेक्शंस में, अलग-अलग ब्लॉक्स में डिवाइड करना हो। मेरी बात को समझिए कुछ ऐसे, मान लीजिए मैं एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना चाहता हूं या कोई भी एक्स वाई जेड वेबसाइट बनाना चाहता हूं। आप मानते होंगे नॉर्मली हर वेबसाइट में एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है जो अपन फॉलो करते हैं। सबसे ऊपर आपको दिखता होगा इस वेबसाइट का ये वाला सेक्शन, जिसको नॉर्मली अपन हेडर सेक्शन बोलते हैं या नेव बार बोलते हैं, या जहां पर वेबसाइट का लोगो और मेन थीम आती है, राइट। तो मान लो मैं सबसे पहले चाहता हूं एक हेडर सेक्शन बनाना अपने वेब पेज, राइट। उसके बाद मैं चाहता हूं मेरे पास एक साइड बार आए, साइड बार के अंदर उससे रिलेटेड कुछ कंटेंट आए। जैसे आप ई कॉमर्स वेबसाइट्स में देखते होंगे साइड बार में वो जो प्राइस रेंज वगैरह आपको देते हैं, कंपनीज के नाम देते हैं, जिनको क्लिक करके फिर आउटपुट आपका अकॉर्डिंगली चेंज होता है। ये जो नीचे आप देख रहे हैं ये मैं चाहता हूं मेरा फुटर हो, जिसके अंदर कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन, कॉपीराइट टेक्स्ट, ये सारी चीजें आए। और ये जो आप देख रहे हैं ये, ये मेरा मेन कंटेंट हो, जो एक्चुअल वेबसाइट है उसका जो मेन कंटेंट है। जैसे अगर ई कॉमर्स है तो सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पर डिस्प्ले हो, या कोई ट्यूटोरियल की वेबसाइट है तो एक्चुअल ट्यूटोरियल या प्रोग्राम्स यहाँ पर डिस्प्ले हो। तो दोस्तों ये जो आप सेक्शंस देख रहे हो ना, header section, side bar section, footer section, ये मेन सेक्शन, ये सब फ्रेंड्स अपने आप में होते हैं डिव्स। यानी div आप तब यूज करोगे जब वेब पेज को आपको अलग-अलग साइज के अलग-अलग ब्लॉक्स में डिवाइड करना हो और हर ब्लॉक के अंदर आपको मल्टीपल एचटीएमएल एलिमेंट्स रखने हो जिनके ऊपर एक कॉमन फॉर्मेटिंग आप अप्लाई करना चाहते हैं। ऐसा काम करने के लिए आप अपने वेब पेज पे यूज करते हैं div. पहले मैं आपको एक एग्जांपल स्लाइड में समझाता हूं, उसके बाद इसका आपको प्रैक्टिकल दिखाता हूं, क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा और फिर आपको कभी दिक्कत नहीं जाएगी कि div कब और कहां हमको कैसे यूज करना है। देखिए पहला एग्जाम्पल देखिए div का। अब आप पहले राइट साइड वाला पार्ट ऑब्जर्व कीजिएगा। राइट साइड पे मेरा एचटीएमएल पेज है जिसके अंदर मैंने एक div बना रखा है। Div के अंदर दोस्तों मैंने heading और पैरा को क्लब करा है।
अगर मैं विदाउट Applying css इस एचटीएमएल पेज को रन कर दूं, कोई दिक्कत नहीं, आपको वैसा ही ये पेज दिखेगा जैसा बगैर div के दिखता। यानी आपके पास एक heading होगी, आपके पास एक पैरा होगा, heading पे अपनी फॉर्मेटिंग लगी होगी क्योंकि वो H2 है तो फॉन्ट साइज 24 पिक्सल होगा, फॉन्ट थोड़ा सा बोल्ड होगा, पैराग्राफ का फॉन्ट हमारा नॉर्मल दिखेगा, सब नॉर्मल चलेगा। लेकिन अगर मेरे को इन दोनों के ऊपर मान लीजिए background colour चेंज करने का कोड लिखना है, या मान लीजिए कॉमन तौर पे मुझे इनका अलाइनमेंट चेंज करना है, तो फ्रेंड्स मैंने इनको क्लब करके डाल दिया है div में, और अब मैंने div के ऊपर अप्लाई करी है अपनी css। Div को मैंने क्लास दी है माई div, आप आईडी भी दे सकते थे, कोई जरूरी नहीं है कि क्लास ही दी जाए, माई div दिया जाए ये भी जरूरी नहीं है, it could be any name. तो मैंने माई div नाम की क्लास दी और यहां कहा डॉट माई div, मुझे चाहिए इन दोनों के चारों तरफ एक 5 पिक्सल का थोड़ा सा रेज्ड अप रेड कलर का बॉर्डर। तो अब आप जरा आउटपुट चेक करिए, अगली स्लाइड पे आउटपुट है, क्या ऐसा हो रहा है कि इन सबके तरफ रेड कलर का थोड़ा सा रेज्ड अप बॉर्डर आ रहा है? बिल्कुल हो रहा है। I hope आप नोटिस कर पा रहे होंगे इस बॉर्डर की बात हो रही है। चारों तरफ आप चेक करिए टेक्स्ट के बॉर्डर दिख रहा होगा रेड कलर का, थोड़ा सा आउटसेट यानी रेज्ड अप बॉर्डर दिख रहा है। फिर वापस चलते हैं, अब चेक करिए सेकंड प्रॉपर्टी जो मैंने इन दोनों पे कॉमन तौर पे लगाई है, मैंने बोला इनका कलर मेरे को लाइट ब्लू चाहिए। तो नोटिस करिए खाली पैराग्राफ ही नहीं दोस्तों, बल्कि heading और पैराग्राफ दोनों इनका background colour आपको दिख रहा होगा लाइट। इसी तरह से वापस अगर अपन अपने example पे चलें, मैंने बोला अलाइनमेंट मेरे को सेंटर चाहिए, क्या दोनों का टेक्स्ट अपने सेंटर पे आ रहा है, अपने रो के सेंटर पे? बिल्कुल। ये कैसे अचीव हुआ? ये हुआ इनको क्लब कर दिया अपन ने एक div के अंदर, div के ऊपर अपन अप्लाई कर दी अपनी css। इसी को अब हम एक प्रैक्टिकल example से देखते हैं। Let's get back to the editor. अब यहां नोटिस करो मैंने क्या करा, यहां भी मैंने फ्रेंड्स एक div लिया हुआ है, div के अंदर h3 para, h3 para, इनको मैंने क्लब करा हुआ है। सबसे पहले मैं आपको इसको css वाला पार्ट कमेंट करके चला के दिखाता हूं, आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि मेरे वेब पेज पे मैंने कोई div लिया हुआ है या मैंने h3 और पैरा को div में डाला हुआ है। और ये करने के लिए अपन इसके css पार्ट में चलते हैं और फ्रेंड्स इस पूरे को सेलेक्ट करके कर देते हैं कमेंट आउट। ठीक है, पेज को सेव करते हैं, रन करते हैं और अब आप आउटपुट में देखो कहीं भी नहीं मालूम चल रहा होगा कि ये कहीं div आ रहा है। ऐसा लग रहा होगा कि अपन ने h3 para, h3 para इन सबको क्लब करके एक साथ लिख दिया है बस। अब अगर मैं इस पूरे सेक्शन पे दोस्तों कोई background colour लगाना चाहता हूं, इस पूरे सेक्शन पे यहां से यहां तक ये पूरा पार्ट, तो मैं क्या करने वाला हूं, मैं इस पूरे को div में ले लूंगा जो मैंने ले रखा है और उस div पे मैं अप्लाई करूंगा अपनी css कोडिंग। कैसे अप्लाई करूंगा, कोड विंडो में चल के देखते हैं। तो what did I do, मैंने क्या करा, मैंने इस पूरे पार्ट को कमेंट आउट कर, अनकमेंट करा, कमेंटेड हुई था। इस पर्टिकुलर div को मैंने आईडी दे रखी है div1 और अब मैंने बोला है hash div1 background colour light blue. क्या होने वाला है, ये पूरा जो सेक्शन आप देख रहे हो ना, ये पूरा सेक्शन अपन को मिलेगा लाइट ब्लू कलर में। मिल रहा है, सेव करके चेक करिए।
तो अगर मैं अब पेज को रन करूं, आउटपुट चेक करें अपन, तो आप देख पा रहे होंगे अपन को ये पूरा सेक्शन, ये वाला सेक्शन पूरा मिल रहा है लाइट ब्लू, क्योंकि ये आ गया है एक div के अंदर। बहुत बढ़िया। इसी तरह से नोटिस करिए, अगर मैंने कहा border two pixel dark blue double, तो आप देख पा रहे होंगे ये पूरे सेक्शन के चारों तरफ दो पिक्सल का डबल लाइन का अपन को देखने को मिल रहा होगा बॉर्डर। बिल्कुल सही, दो पिक्सल का डबल लाइन का आपको इस पूरे सेक्शन के चारों तरफ बॉर्डर दिख रहा है। जबकि आप ये भी देख पा रहे होंगे जो बाकी का रिमेनिंग टेक्स्ट है हमारा, जो हमारा बाकी का रिमेनिंग टेक्स्ट है ये वाला पार्ट, तो नोटिस करिए इस पे हमारे कोड ने कोई css अप्लाई नहीं करी हुई है। दैट्स ऑल बिकॉज इस वेब पेज में हमने इस पोर्शन को ले रखा है inside a div part. Clear? तो जब भी आपको मल्टीपल एलिमेंट्स को क्लब करके उन पे कोई css लगानी है, द सॉल्यूशन इज आप इस काम को करने के लिए यूज करोगे div. ठीक है जी, ये तो हो गई बात div की। अब आप चाहेंगे बात हो जाए span के बारे में। तो दोस्तों span div का ही छोटा भाई है, बस फर्क इतना होता है कि अगर आपको इस पूरे एलिमेंट पे css नहीं लगानी है, मान लीजिए मुझे इस वर्ड पे css लगानी है सम टेक्स्ट, इस छोटे से सेक्शन पे मुझे कोई स्टाइलिंग करनी है, या मान लीजिए मेरे को इस पार्ट पे कोई स्टाइलिंग करनी है, तो दोस्तों इतने छोटे सेक्शन पे स्टाइलिंग करने के लिए हम लोग एचटीएमएल के अंदर यूज करते हैं the tag which is called as span tag. Span का अपना कोई स्टाइल नहीं होता, इसलिए हम span को बोलते हैं ये एक जेनेरिक इनलाइन एलिमेंट है। याद कीजिए इनलाइन एलिमेंट तो बी भी है, याद कीजिए इनलाइन एलिमेंट तो आई भी है, बट आप मानते हो ना इनका अपना खुद का कुछ स्टाइल होता है। फॉर example बी से टेक्स्ट बोल्ड हो जाता है, आई से टेक्स्ट इटैलिक हो जाता है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप span में कुछ लिखोगे ना, जैसे आपने span में लिखा हेलो और फिर आपने फॉरवर्ड स्लैश करके span बंद करा, तो ये हेलो और ये हेलो जो बिना span के है, दोनों का आउटपुट आपको वेब पेज पे बिल्कुल एक जैसा दिखेगा। फिर span क्यों ले रहे हैं? span ले रहे हैं ताकि हम इस हेलो के ऊपर कुछ css कोडिंग, कुछ css स्टाइल अप्लाई कर पाए, जो span के कारण इस पे अप्लाई करना हमारे लिए इजी हो जाएगा। तो अगर आपके पास कुछ टेक्स्ट का पोर्शन है, कुछ लिंक्स हैं, छोटी कुछ इमेजेस हैं, इन पे कुछ स्टाइलिंग लगानी है, तो आप इस काम को करने के लिए यूज करेंगे span. इसको भी ऑब्जर्व करिए एक छोटे से example के साथ, फिर एज यूजुअल लेकर चलता हूं आपको आईडी पे। तो नोटिस करें हमारा एक छोटा सा example जिसमें मैंने क्या करा हुआ है, मैंने एक पी लिया हुआ है, पी के अंदर मैंने एक span लिया है, span में मैंने ये वर्ड जोड़ा हुआ है विच इज हाईलाइटेड. अब आप देखिएगा दिस इज अ नॉर्मल आएगा, टेक्स्ट नॉर्मल आएगा, लेकिन दोस्तों ये जो हाईलाइटेड वर्ड है इसके ऊपर आपको लिखेगी ये पर्टिकुलर स्टाइलिंग जिसमें मैंने कहा है span डॉट हाईलाइट। उम्मीद करता हूं आपको याद होगा span डॉट हाईलाइट का क्या मतलब हुआ, मेरे को ऐसा एलिमेंट पिक करना है जो एक span हो जिसके क्लास एट्रीब्यूट की वैल्यू हाईलाइट हो। अब कौन है? यही span है जिसके क्लास की वैल्यू हाईलाइट है। इसका फॉन्ट कलर आपका कोड कर देगा रेड, इसका फॉन्ट वेट आपका कोड कर देगा बोल्ड। तो अब क्या होने वाला है? अब होने ये वाला है कि हमें ये हाईलाइट वर्ड रेड कलर में और बोल्ड टेक्स्ट के अंदर नजर आएगा। बाकी दिस इज अ टेक्स्ट, ये आप चेक करो, ये बिल्कुल आपको नॉर्मल दिख रहा होगा। Got it? This is all about span. इसका भी आपको एक example दिखा देता हूं मैं।
तो ये रहा हमारा एक पेज जिसमें हमने span लगा रखा है फ्रेंड्स। क्या कर रहा है ये span, चेक करिए। या मैंने एच थ्री के अंदर बोला हुआ है वाओ, वाओ नॉर्मल आएगा। Then मैंने बोला हुआ है व्हाट, व्हाट अ ब्यूटीफुल। अब आप इसमें नोटिस करो, व्हाट और ब्यूटीफुल इन दोनों को मैंने एक span के अंदर रैप करा हुआ है, है ना। ये एक span के अंदर है जिसमें मैंने व्हाट लिखा है, ब्यूटीफुल एक span के अंदर है जिसको मैंने span में डाला हुआ है, और ये प्लेस हमारा फिर आउटसाइड span है। होने क्या वाला है, जो भी मैंने कोडिंग लगा रखी होगी हाईलाइट पे, वो आएगी इस व्हाट वर्ड पे, ठीक है। तो आप चेक करो, हाईलाइट वाला वर्ड, हाईलाइट वाला जो span है उसका कलर आपको दिखेगा ग्रीन। ऐसे ही आप चेक करिए जो दूसरा वाला span है ब्यूटीफुल, इसका कलर आपको क्या दिखेगा, इसका कलर आपको रेड दिखेगा। यहां पर कलर ओवरराइट हो रहा होगा, लेकिन बाकी प्रॉपर्टी अगर आप चेक करें वो इस वाले span पे भी दिखेगी, इसका भी फॉन्ट 120% दिखेगा, इसका भी फॉन्ट स्टाइल इटैलिक दिखेगा, इसके साथ भी आपको बॉर्डर नजर आएगा। मतलब मेरा ये छोटा सा सेक्शन जिसमें लिखा हुआ है व्हाट और ब्यूटीफुल, इस पे आपको दिखेगी स्टाइलिंग, बाकी सब आपको देखने को मिलेगा नॉर्मल। तो अब अगर मैं इस वेब पेज को रन करूं, देख पा रहे होंगे आप व्हाट पे स्टाइल है, ब्यूटीफुल पे स्टाइल है, बाकियों पे नहीं है। बस तो सिंपल सी बात यह है, छोटे से पार्ट पे स्टाइलिंग करनी हो span लगा दो, बड़े सेक्शन पे स्टाइलिंग करनी हो div लगा दीजिए आप। और ये चीज आपको अगर मैं प्रैक्टिकली दिखाऊं रियल वर्ल्ड वेबसाइट्स पे तो आप और बेटर समझ पाओगे। जैसे अपन चलते हैं फ्रेंड्स अमेज़न पे, ठीक है। आप अमेज़न पे देखते होंगे वो जो प्राइस दिखाता है ना अमेज़न का वेब पेज, जिसमें आपको दिखता होगा अमाउंट कितना आ रहा है, उस अमेज़न वेब पेज पे आपको div या span लगा हुआ दिखेगा। ज्यादातर अमेज़न span यूज करता है। जैसे फ्रेंड्स मान लीजिए मैं ये फुटवेयर पे गया, अब मान लीजिए मैंने ये स्पोर्ट्स शू पे क्लिक करा, अब इसकी कुछ प्राइस होगी, कुछ फीचर्स होंगे इसके। सपोज करिए इस स्पोर्ट्स शू को आपने लोड करा, ठीक, राइट। अब ये जो आपको प्राइस दिख रही है ना दोस्तों, ये प्राइस दो हजार छह सौ उनसठ रुपए, टू सिक्स फाइव नाइन, ये span Tag के अंदर डाली गई है। क्यों? क्योंकि आप देखो बाकी टेक्स्ट के कंपैरिजन में ये टेक्स्ट थोड़ा अलग दिख रहा है ना, compare to this text, this text, ये अलग दिख रहा है। इस पे कैसे स्टाइलिंग करी है, इस पे अमेज़न की टीम ने, अमेज़न के डेवलपर्स ने यूज करा है span, और ये आप वेरीफाई कर सकते हैं। वेरीफाई करना मैंने आपको पहले भी बताया। राइट क्लिक करिए, राइट क्लिक करके आप जाइए इंस्पेक्ट में, बैकग्राउंड css कोड खुल जाएगा, css कोड ओपन करिए और बहुत ध्यान से देखिए जो अमाउंट वाला पेज आ रहा था ये इसके ऊपर अप्लाई करा गया है span वाला। तो बस इस पर्पस के लिए अपन लोग span यूज करते हैं। और अगर आपसे मैं पूछूं span के अलावा और कौन सा टैग है, तो आप बहुत ध्यान से अगर इस वेब पेज को ऑब्जर्व करोगे तो आपको देखने को मिलेगा इसमें ये जो बड़ा सेक्शन आपको दिख रहा है, ये पूरा सेक्शन या ये जो नीचे के सेक्शंस आपको नजर आ रहे हैं दोस्तों, ये पूरा अपने आप में है div. तो बड़े ब्लॉक्स को क्लब करना हो div, छोटा सेक्शन यूज करना हो तो आप यूज करोगे span. I hope difference clear है। अब फटाफट एक example कर लेते हैं अपन जो आपको और बेटर तरीके से समझाएगा कहां और कैसे हमें यूज करना है div, कहां और कैसे हमें यूज करना है span. और ये डिस्कशन मैं आपसे एक प्रैक्टिकल example लेते हुए करता हूं। तो फ्रेंड्स सबसे पहला काम अपन क्या करते हैं, एक वेब पेज बनाते हैं। और मान लीजिए मुझे एससीए का एक छोटा सा पेज डेवलप करना है।
ये वेब पेज हम इसी के अंदर बनाते हैं। सो न्यू फ़ाइल और इसका नाम मैं दे देता हूँ S C A home page dot H T M L. First things first, सबसे पहले मैं अपना बॉयलर प्लेट जनरेट कर दूँ। बॉयलर प्लेट के लिए आपको याद होगा एक्सक्लेमेशन टैब, मेटा को अभी हम हटा देते हैं, इसकी जरूरत हमें पड़ेगी रिस्पॉन्सिव बनाते वक्त, अभी जरूरत नहीं है। टाइटल चेंज कर देता हूँ मैं अपने वेब पेज का, टाइटल में रख देता हूँ माई और S C A home page. Let's do that, S C A home page, ठीक है। अब मैं आपसे जैसा जैसा कहूँ वैसा वैसा आप कोड लिखने की कोशिश करिएगा, वीडियो पॉज कर करके। सबसे पहले मैं चाहता हूँ एच टू में लिख कर दें welcome to Sharma computer academy और नीचे एक पैराग्राफ में एक सिंपल सा टेक्स्ट अबाउट एससीए, मतलब जैसे your one stop solution for all programming needs. ये दो चीजें मुझे चाहिए, एक एच टू चाहिए और एक पैरा चाहिए। बहुत सिंपल है, आपका जवाब होगा सर बहुत ईजी है ये तो। ये एच टू लिखा मैंने, एच टू में मैंने कहा welcome to Sharma computer academy, है ना, उसके अकेडमी, उसके नीचे मैंने एक पैराग्राफ टैग लगा दिया your one stop solution for all programming needs, ठीक है, programming, your one stop solution और ऑल प्रोग्रामिंग नीड्स, ठीक है। अभी अगर इस वेब पेज को रन करा जाए कोई दिक्कत नहीं है, कुछ भी समझ में नहीं आएगा, बस बेसिक आउटपुट दिखेगा, एक एच टू और एक पैरा, सिंपल, ठीक है। अगर मैं इसको एक div के अंदर ले भी लूँ तो भी आप देखेंगे आपको डिफरेंस ही नजर नहीं आएगा कि ये पर्टिकुलर पार्ट div में गया है तो कैसे बिहेव कर रहा है। तो मैंने एक div लगाया, ठीक, इस पूरे सेक्शन को हटाया और div को यहाँ पर मैंने कर दिया क्लोज। अभी भी आप नोटिस करिए, अगर मैं वेब पेज चेक करूँ तो पता ही नहीं चल रहा कि अपने कोड के अंदर अपने div यूज करा हुआ है। अब क्या होगा, अब मैं चाहता हूँ ना ये जो welcome to Sharma computer academy है और ये जो your one stop solution है, इन दोनों का कंबाइंड वे में background colour लाइट ब्लू हो जाए। क्या हो जाए, कंबाइंड वे में सिर्फ इतने पोर्शन का कलर लाइट ब्लू हो जाए। क्या करना पड़ेगा दोस्तों, मुझे इस div पे पहले तो इस div को कुछ नाम दे देता हूँ मैं, या आईडी दे देता हूँ। मान लीजिए मैंने इसका नाम दे दिया आईडी इक्वल टू सेक्शन, आप कोई भी आईडी दे सकते हैं, मैंने सेक्शन दी। अब अपन चलते हैं अपने स्टाइल टैग के अंदर। स्टाइल टैग के अंदर आकर अपन लिखते हैं div हैश सेक्शन। हालाँकि हम सिर्फ सेक्शन के नाम से भी कोड लिख सकते थे, अभी मैंने और ज्यादा स्पेसिफिक कर दिया है कि मेरे को उस एलिमेंट को पिक करना है जो एक div है और जिसकी आईडी सेक्शन है, और मुझे इसका चेंज करके background colour जैसा मैंने कहा कर देना है लाइट। Very good. अब अगर हम वेब पेज चेक करें तो हमें देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर सेक्शन का कलर हमारा लाइट ब्लू हो गया, बाकी पूरा पेज अभी भी हमें दिख रहा है व्हाइट या ट्रांसपेरेंट, है ना। अब आते हैं वापस अपन अपने मेन कोड के अंदर। अब मैं क्या चाहता हूँ, इसके ऊपर welcome to Sharma computer academy के ऊपर Sharma computer academy bold letters में लिखा हुआ है एच वन फॉन्ट के अंदर। बहुत बढ़िया। क्या करा मैंने, मैंने यहाँ पर एक एच वन टैग लिया और बेटर इसको भी एक div में डाल दूँ क्योंकि अप्लाई इस पे भी मुझे कुछ फॉर्मेटिंग करनी है। फिर एक एच वन लिया, एच वन के अंदर मैंने कह दिया शर्मा कंप्यूटर अकेडमी।
ठीक है ना, बहुत बढ़िया। अब अगर अपन वेब पेज का आउटपुट चेक करें तो ऊपर एक शर्मा कंप्यूटर एकेडमी का टेक्स्ट होगा जो 32 पिक्सल्स की फॉन्ट साइज में है क्योंकि H1 में, और नीचे आपको दिख रहा होगा H2 और पैरा। अभी जो शर्मा कंप्यूटर एकेडमी है ना दोस्तों, मैं चाहता हूं ये अपनी रो के सेंटर पे आ जाए, ओके, और इसका जो background colour है वो मेरे को थोड़ा सा डार्क ब्लू चाहिए। रो के सेंटर पे आ जाए और background colour मेरे को इसका डार्क ब्लू चाहिए। क्या करना पड़ेगा, अगर मेरे को इसको पूरे को रो के सेंटर पे लाना है तो पहले इसको एक आईडी सॉरी <coughs> इसको एक आईडी दे दूं। तो मैंने इसको आईडी दे दी div ID equal to header, ठीक है। अब यहां मैंने क्या कहा, मैंने यहां पर कहा div हैश हेडर, ठीक है। अंदर क्या बोला मैंने, अंदर मैंने बोला background colour मेरे को क्या चाहिए जी, background colour मेरे को थोड़ा सा डार्क चाहिए। ओके, चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप, क्या background colour डार्क हो गया? बिल्कुल हो गया। साथ में मैं चाहता हूं ये अपनी रो के सेंटर पे आ जाए। रो के सेंटर पे कैसे लाते हैं, टेक्स्ट अलाइन से लाते हैं, वेरी गुड। और टेक्स्ट अलाइन को वैल्यू दे देते हैं अपन सेंटर, सेंटर भैया स्पेलिंग सही, सेंटर है ना, वेरी गुड। इसको मैंने सेव करा। अब जाकर अपन चेक करते हैं अपना पेज, तो नोटिस करिए सेंटर पे आ गया, बट पढ़ने में थोड़ी दिक्कत हो रही है तो अपन इसका फॉन्ट कलर बदल देते हैं। फॉन्ट कलर कैसे बदलते हैं, फॉन्ट कलर बदलते हैं कलर प्रॉपर्टी से। तो मैंने कह दिया इसका जो फॉन्ट कलर है वो थोड़ा सा चेंज करके कर दिया जाए व्हाइट, या व्हाइट स्मोक कर देते हैं, ठीक है। ये सेव करा मैंने, अब चेक करिए तो थोड़ा रीडेबल हुआ, शर्मा कंप्यूटर एकेडमी आप थोड़ा इजीली पढ़ पा रहे हैं। Now what I want friends, ये जो शर्मा कंप्यूटर एकेडमी है ना, इसके चारों तरफ थोड़ी सी स्पेस बढ़ाई जाए, इसके चारों तरफ थोड़ी सी स्पेस बढ़ाई जाए। बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगता है हाइट बढ़ा देते हैं, अगर आपने हाइट बढ़ाया तो पता है क्या होगा, शर्मा कंप्यूटर एकेडमी टेक्स्ट ऊपर रहेगा, div की हाइट बढ़ जाएगी। मुझे हाइट नहीं बढ़ानी, मुझे चारों तरफ स्पेस बढ़ानी है। तो अगर आपने लास्ट वीडियोस देखे हो तो मैंने बात पैडिंग की की थी, ये सेम बात, ये सेम प्रॉब्लम अपन ने एंकर पे सॉल्व की थी। एंकर के चारों तरफ हमको स्पेस बढ़ानी है, तो अगर किसी एलिमेंट के चारों तरफ गैप इंक्रीज करना है तो ये काम करने के लिए आप यूज करोगे property which is called padding. तो मैंने क्या कहा, मैंने कहा पैडिंग दे दीजिए, कहां देनी है, चारों तरफ देनी है, कितनी देनी है, तीस पिक्सल की दे दो, ठीक। सेव करिए, चेक करिए, अब आप देख पा रहे हो थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है चारों तरफ का एरिया। तो अब वो जो शर्मा कंप्यूटर एकेडमी है वो पूरा अपने आप में एक div है, welcome to Sharma computer academy है वो अपने आप में एक div है, और इन डिव्स के ऊपर अब अपन अपनी स्टाइलिंग अप्लाई कर पा रहे हैं। ऐसे ही मैं चाहता हूं दोस्तों, ये जो शर्मा कंप्यूटर एकेडमी आ रहा है ना, इसमें एससीए का लोगो भी दिखे। ठीक इस टेक्स्ट के नीचे मेरे को एससीए का लोगो भी चाहिए। क्या करना पड़ेगा, इस div में चलिए, H1 के बाद आइए और मेंशन कर दीजिए IMG tag. IMG tag mention करने के बाद पाथ कैसे देंगे, तो चेक कर लेते हैं हमारे इमेजेस फोल्डर के अंदर हमारे पास एक फोटो होगी, इमेज होगी SCA logo dot PNG। ये वाली लोगो मेरे को चाहिए। कैसे लाएंगे अपन, तो अपन यहां पर बोलेंगे IMG SRC, SRC के अंदर अपन लोग बोलेंगे dot dot forward slash images, मतलब करंट फोल्डर से हम बाहर गए। इसके अंदर S C logo dot P N G एक इमेज है, सेव करा। अब अगर अपन अपना वेब पेज चेक करते हैं, आई होप अब हमारी इमेज भी प्रॉपर आ गई होगी। और आपने ये भी नोटिस करा, इमेज को सेंटर करना नहीं पड़ा, इमेज अपने आप सेंटर पे हो गई रो के। क्यों? क्योंकि इमेज div में है और div के लिए अपन ने टेक्स्ट अलाइन करा हुआ है सेंटर। ठीक, इसी तरह से दोस्तों अब मैं ये चाहता हूं ये जो शर्मा कंप्यूटर का एस, कंप्यूटर का सी और अकेडमी का ए है, इन तीनों का कलर मेरे को रेड करना है। इससे इनका कलर मेरे को चेंज करके इन तीनों का मेरे को रेड कलर लाना है। तो वो अपन कैसे लाएंगे? Yes you guessed it right, इन तीनों लेटर को अपन को डालना चाहिए span के अंदर। क्यों span के अंदर? क्योंकि बहुत बड़ा सेक्शन नहीं है जिसपे स्टाइलिंग कर रहा हूं मैं, सिर्फ इन तीन लेटर पे स्टाइलिंग अप्लाई करने की बात चल रही है। वेरी गुड, चलते हैं वापस कोड विंडो के अंदर। क्या चेंज करते हैं? चेंज ये करते हैं कि हम लोग शर्मा कंप्यूटर अकेडमी इस पूरे पार्ट में एक एक लेटर को ले लेते हैं एक एक span के अंदर। तो दोस्तों ये एक span मैंने बनाया, इस span के अंदर एस डाल दिया मैंने, H A R M A normal रहेगा। कंप्यूटर के पहले भी मैंने एक span बनाया, उसके अंदर मैंने सी डाल दिया, O M P U T R बाहर रहेगा। अकेडमी के पहले भी मैंने एक span बनाया, इसके अंदर मैंने ए डाल दिया, C A D M I हमारा बाहर रहेगा। हालांकि अभी पता भी नहीं चलेगा आपको कि मैंने कुछ span लगा रखा है, ऐसा लगेगा जैसे तो पहले जैसा ही दिख रहा है। अब जब मैं स्टाइलिंग करूंगा the things will become more clear. अब हम क्या करेंगे, अब हमको इन स्पैन्स को सेलेक्ट करना है। अच्छा, मैं चाहता हूं कि हम सिर्फ इसी span को सेलेक्ट करें। समझिएगा, अगर मैं सिर्फ span लिखकर कोड लिखूंगा तो, तो वो किसी और span पे भी लग जाएगा, मुझे इसी span पे लगाना है। तो कैसे पहुंचेंगे दोस्तों span तक? तो बहुत सिंपल है, हमने पढ़ा हुआ है एडवांस सेलेक्टर्स में। क्या ये span एक div के अंदर है? जी। क्या उस div की आईडी हेडर है? जी। तो हमको कोड लिखना चाहिए div हैश हेडर स्पेस देकर span, यानी उन स्पैन्स को सेलेक्ट करो जो किसी ऐसे div के चाइल्ड है जिसकी आईडी वैल्यू हेडर है। उन स्पैन्स को सेलेक्ट करो जो किसी ऐसे div के चाइल्ड हैं, ये जो span है ये एक ऐसे div के चाइल्ड है जिसकी आईडी अपने आप में हेडर है। करेक्ट, बिल्कुल सही। तो चलिए करते हैं इसका प्रैक्टिकल। अब यहां पर इसको दे देते हैं अपन कलर। कलर क्या दे दिया मैंने? कलर मैंने दे दिया अपनी जैकेट के जैसा ऑलमोस्ट, दैट इज रेड और क्रिम्सन। क्लियर? अब आप चेक करिए आउटपुट विंडो में आप देख पा रहे होंगे एस सी ए, ये सारे के सारे आपको तीनों लेटर आपको मिल रहे होंगे इन रेड कलर। उम्मीद करता हूं आप समझ पा रहे होंगे कैसे अपन लोग div को और कैसे अपन लोग वेब पेज में यूज करते हैं span, राइट। अब ऐसे ही गेस करो, मैं आपसे बोलता हूं मेरे को इधर टॉप पे, राइट टॉप पे, या यहां पर राइट बॉटम पे या लेफ्ट बॉटम पे डेट चाहिए। अब अगर मुझे यहां पर डेट चाहिए, कुछ नहीं, मुझे एक सेक्शन लेना पड़ेगा, एक टेक्स्ट लेना पड़ेगा और div के अंदर डालकर उसका अलाइनमेंट कर देना पड़ेगा लेफ्ट। तो मेरे को देखूंगा ये जो डेट है जो यहां आ सकती थी वो डेट शिफ्ट होकर अब मेरे को यहां पे दिख जाएगी। इस तरीके से आप अपने वेब पेज पे अलग-अलग सेक्शंस को, अलग-अलग एलिमेंट्स को क्लब करके div के अंदर और छोटे-छोटे पार्ट्स को क्लब करके ला सकते हैं span के अंदर। आई होप ये वीडियो आपको समझ में आया होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा div और span का। अगर पसंद आया है तो वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए and thank you so much for all the love and support.